देखिएगा कामोक्त मूर्तियों में एक युगल किस प्रकार से संलिप्त रूप में है और उनके चार मुखों को यहाँ पर सुसज्जित किया गया है और उसे चिन्हित किया गया। देखा जा रहा है कि ये पत्थरों पर सिर्फ पत्थर रखा गया है और इसे जैसे देखिए मैंने यहाँ पर स्पर्श किया ये चमकने लगा, मैंने यहाँ पर फिर स्पर्श किया तो ये चमकने लगा। स्वागतम, मैं हूँ गौतम और खजुराहो एपिसोड में फिर से एक बार आपका स्वागत है। साथियों, मैं खजुराहो के इस एपिसोड में एक ऐसे भगवान के मंदिर में आपको ले जाना ले जाऊँगा जिनका अमूमन पूजा भारत में नहीं होता है और उनका मंदिर नहीं मिलता है। जी हाँ साथियों, ब्रह्मा जी का मंदिर, और मैं उसी के समीप हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं चंदेल वंश का यही बनाया गया है और किस प्रकार से ये स्वागत में खड़ा हुआ ये प्रतिमा है। और यहाँ पीछे की तरफ आप देख सकते हैं कुंड है और अभी तो फ़िलहाल इसको बड़ा सा ये कुंडनुमा बना दिया गया है। और मंदिर क्या है, क्या विशेषता है, क्या इसमें भी कामुक्त मूर्तियाँ है, ये सारी चीज़ें आपको वीडियो के अंत तक मिल जाएंगी। तो चलिए वीडियो में बने रहिए। ब्रह्मा मंदिर का यहाँ देख सकते हैं, यहाँ से यहाँ से आपको चढ़ने को मिल जाएगा, यानी कि ये दरबार है उनका। और ये रास्ता आपको जवारी मंदिर और साथ ही साथ दूसरे मंदिर की तरफ ले जाएंगे, बावन अवतार के मंदिर की तरफ। चलिए मैं आपको अंदर लेके चलता हूँ। और ये जो जो पत्थरों का इसका चबूतरा जो बनाया गया है, फिर से एक ऊंचे चबूतरे पर इस मंदिर का निर्माण कराया गया है। और ये जो इसमें ईंटों का इस्तेमाल किया गया है, माफ़ कीजिएगा पत्थरों का इस्तेमाल किया गया है, वो यहीं के है, आसपास के ही है। और मैं इसके बारे में थोड़ा सा मैं बता दूं कि ये जो मंदिर या तो पूरा उत्खलित किया गया था और एक एक पार्ट को यहाँ पर निकाल कर और फिर से जोड़ा गया है। और उसे याद रखने के लिए देखिए इस पर किस प्रकार से E L twelve five three ऐसे करके मार्क किया गया, eleven fifty five fifty two करके। तो आप सोच सकते हैं कि अभी के जो भी इंजीनियर्स हैं उनको याद करने के लिए इस चीज़ को चिन्हित किया गया है कि कैसे कैसे इसको रखा गया है। लेकिन उस समय जब इस चीज़ को बनाया गया था और इस पर रखा गया होगा ईंटों को, पत्थरों को, तो कैसे रखा गया होगा, तो आप कल्पना कीजिए उनकी स्मरण शक्ति और उनका ये चीज़ें कितनी होगी। यहाँ पर जैसे ही प्रवेश कीजिएगा तो यहाँ पर दो गंधर्व मूर्ति आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर भी है, लेकिन मूर्तियाँ खंडित है और यहाँ पर बता दें शायद पूजा नहीं होता है। बाहरी परिवेश में दिखाने की कोशिश करूँगा पहले, उसके बाद मैं अंदर लेके चलो जाऊँगा। देखिए ये बहुत ही पुराना पत्थर और यहीं के पत्थरों से बनाया गया है। नक्काशी जो कहीं ना कहीं अब विखंडित हो चुकी है, यानी कि टूटने के कगार पर है पूरी की पूरी। स्ट्रक्चर जो है स्पष्ट रूप से नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन एक सुंदर सा यहाँ पर एक खिड़की नुमा, जाली नुमा खिड़की आप देख सकते हैं। हालांकि जो इसके स्ट्रक्चर थे वो कहीं ना कहीं टूट चुके हैं, बिखर चुके हैं, जो बेहद ही दुख की बात है। और फिर पीछे की तरफ थोड़ा सा आप आ जाइएगा, थोड़ा सा यहाँ पर आ जाइए, यहाँ से फोकस जब कीजिएगा ऊपर की तरफ तो कई भागों में इस मंदिर का रूप आपको मिल जाएगा। हालांकि अन्य मंदिर की अपेक्षा में यहाँ पर आपको कामुक्त मूर्तियाँ नहीं मिलेंगी, लेकिन कलाकृतियाँ बेहद ही सुंदर है और बेहद ही मजबूती से इस मंदिर को बनाया गया। पीछे की तरफ आप जैसे ही आएगा तो एक खिड़की नुमा इसको कह सकते हैं या दरवाज़ा भी हो सकता होगा उस कालखंड में। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर फिर से दो देवताओं की मूर्ति है, यानी कि ये युगल मूर्ति है जो कि खंडित हो चुकी है। स्पष्ट से बताना मुश्किल है कि यहाँ किस भगवान की प्रतिमा है। यहाँ से फिर से मैं फोकस करने की कोशिश करूँगा। यहाँ पर चौमुखी बताया जाता है कि चौमुखी ब्रह्मा जी की प्रतिमा है जो कि शिवलिंग के आकार में है। तो चलिए मैं आपको अंदर अब लेके चलता हूँ। तो वीडियो को अभी तक अगर लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। मंदिर के ठीक बगल वाले यानी कि बाहरी हिस्से में आप देखिएगा कामुक्त मूर्तियों में एक युगल किस प्रकार से संलिप्त है और ठीक उसी के बगल में यहाँ पर जो कि काले रूप में अभी बदल गया है, वो मतलब सोते हुए प्रारूप को किस प्रकार से कामुक्त रूप में दिखाया गया, यानी कि उत्तेजित करने वाला ये यहाँ पर प्रतिमा भी है, लेकिन इसकी मात्रा बहुत ही कम है। यहाँ से देखना बहुत ही मुश्किल हो जाता है क्योंकि यहाँ पर कोई एरिया नहीं है। और साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मंदिर का ऊपरी भाग है, ऊपर कलश है, फिर ऊपर से उल्टा कमल का फूल बनाया गया है, वो बेहद ही शानदार है। और मैं आपको चलिए गर्भगृह के अंदर लेके चलता हूँ। गर्भगृह के अंदर घुसते हैं हम लोग। चलिए, जैसे ही आप अंदर आइएगा एक अलग ही अनुभूति होगी और एक अलग ही कालखंड में आप आ जाएंगे। ये बलुआ पत्थर से बनाया गया स्तंभ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं चौमुखी महादेव जी की प्रतिमा इस प्रकार से है। और यहाँ पर हमारे साथ एक सज्जन, हम कोशिश करेंगे उनसे बातचीत करने की। चबूतरे पर बना हुआ ये ब्रह्मा जी का प्रतिमा आप देख सकते हैं, लिंग के स्वरूप में है और उनके चार मुखों को यहाँ पर सुसज्जित किया गया है और उसे चिन्हित किया गया है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। मैं नीचे की तरफ थोड़ा सा फोकस करने की कोशिश करूँगा। देखिए किस प्रकार से यहाँ पर, देखिए यहाँ स्पष्ट रूप से देखा जा रहा है कि ये पत्थरों पर सिर्फ पत्थर रखा गया है और इसे जैसे देखिए मैंने यहाँ पर स्पर्श किया ये चमकने लगा, मैंने यहाँ पर फिर स्पर्श किया तो ये चमकने लगा। तो यहाँ पर जो है ना बहुत ही अद्भुत नमूना है। और ये देख सकते हैं यहाँ पर कुछ मूर्तियाँ खंडित हो चुकी है, नाक वगैरह खंडित हो चुकी है। फिर से मैं माफ़ी चाहूँगा, खंडित नहीं, इसे तोड़ा गया है और इसे बार बार मैं कहूँगा। और बहुत ही अद्भुत नमूना है। और ऊपर की तरफ थोड़ा सा ब्रज फोकस कीजिए, देखिए ऊपर की तरफ आप महिम नक्काशी वही आप देखेंगे, बहुत ही सुंदर है, जो कि आज के इस आधुनिक परिवेश में इस प्रकार की नक्काशी करना तो बेहद ही असंभव सा लगता है। ब्रह्मा जी की अति प्राचीन मंदिर वैसे तो भारत में नहीं पाई जाती है। तो आपने देखा खजुराहो एपिसोड में ब्रह्मा जी का यह मंदिर, और साथ ही साथ बताइए कैसा लगा। और आने वाली एपिसोड के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ इस वीडियो को करिए दूर तक शेयर, ताकि लोग जान सके खजुराहो की असल संस्कृति, असल इतिहास। तो फिर मिलते हैं किसी इसी प्रकार के वीडियो के लिए, तब तक के लिए आप मस्त रहिए, खुश रहिए। जय हिंद।